चुनामिश सब्धा के अभ्याक्सर भरती जन्ता पालिशी के अभ्याक्सर के जयनाख चिंगी विधान परिश्थ के ख़ध स्वेर भरती जन्ता पालिशी के परिशनेथा पिर्पृंट चिंगी उत्रदेश सरकार में मेरे सयोगी मंत्री और इसी आजमगड के सपूर से दाराशिंग चौहान जी उपाद्धेक्स पुरवांचल विकास वोड जी नरेंद्र सिंग जी प्रदेश के उपाद्धेक्स खंस्याम पटेव जी लोग सभा की प्रभारी मारकंडे राय जी सयोग डक्टर स्यामनायन सिंग जी शेख लेश मिस्त्रा जी विनोग राय जी माहिश्वरी कांत पांडे जी सिशुकदेव सिंग जी सिमती मंजू सरोग जी लक्षिमन मोल्य जी क्रिश्न पार्टी देवेंद्र सिंग जी प्रेप्रकास राय जी पीजा राम जी खृष्ण मुरारी विश्क कर्मा जी और भारती जन्ता पार्टी के लोक्त्री प्रक्यासी आजमकर संस्य सिर्टी सी दिने सुला लियादो उनको निरुवा जी और उपस्टित आजमकर के सभी भायो भेनों पूरी देश के अंगर लोक्त्रफा के चुनाओ चल रहे हैं दिन चौनों के चुनाओ संपन्ड हो चुके हैं और भायो भेनों पूरी चौनों के चुनाओ जो रुझान हैं ये रुझान इस वाट को बताते हैं कि भारती जन्ता पार्टी प्रचंड पहमत के साथ इस धेस के अंदर फिर से सरकार बनाना चाती है यानि जन्ता का रुज्वान यही है मुझे पूरे देश के अंदर पूरब में, पस्थिम में, उत्तर में, दक्षिन में चाहिए पस्थिम नंगाल हो, उडीसा हो, असम हो, तिर्पुरा हो या फिर पस्थिम में महराश्त है, गुजरात है इदा राजिस्थान है, उत्तर में हिमानचल प्रदेश और उत्तराखन और बख्षिन में केरल है, तमिल लौडु है, करनाचर है, आंद्र है, सिलंगाना है मत्य में मत्य प्रदेश, सत्तीस गाड़, इन सभी राजियों में जाने का उसर प्राप्त हुआ और प्रतेख नागरिके मों पर, इस देश की प्रतेख जनता की जवान पर एक ही नाम है और भायो बेनो, हर एक जागरूक मत्याता की एक ही उमीद है और एक ही उत्सा देखने को मिलता है, कि फिर एक बार, मोदी सरकार फिर एक बार, फिर एक बार, मोदी सरकार यानि हर ब्यक्ति की एक जाहत है कि मोदी जी फिर से प्रधान मुंत्री पने तो भायो बेनो, जब उत्तर व्रदेश में 2014 में हमाजी मैं से 72 सीट जीते थे इस पार लोगों ने पूछा कि क्या आपका लक्से है तो मैंने का 74 पलस, तो कहा 72 तो सीट जीते थे 74 वी सीट कौन होगी, तो मैंने का आजमगर होगी और यही अपिल करने के लिए मैं आपकी बीचाया हूँ क्या आप 14 वी सीट भारती जन्ता पार्टी को आजमगर देने जा रहे हैं इधर पूछ रहा हूँ बीच में इधर और आयोवेलो मैं इसलिए आपकी बीच आया हूँ आजमगर को एक पैचान दिलाने के लिए आप सब जानते हैं आज देश और दुनिया के अंदर समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी ने आजमगर को इतना बद्दाम करवा दिया है आपने देखा होगा जबया मठाला हाउस का कांड़ हुआ था दिल्ली में किती बद्दामी हुई थी आजमगर की और तब मैं स्वयम आजमगर आया था आजमगर पे मुझे भी हमला हुआ था लेकिन हमले की परवाह के बदर आजमगर के एक एक जक्त के सम्मान और स्वाविमान की रख्सा का जो कारिकरम हम लोगों ने इस समय चगाया था आज आजमगर की उसी पैचान को दिलाने के लिए हम लोग आये हैं कभी आजमगर की पैचान यहां के साइट्यकारों से यहां के कलाकारों से यहां के हैहरपुर जैसे घरानों से होती थी और आज आजमगड को सपा बस्पा ने आतंक और अफ्राज का गड़ बना करके बदनाम करनी की जो पुस्ति चेश्टा की है इस से उभारने के लिए हम लोग आये हैं वह यो बेनो आजमगड के सामने पैचान का संकट के शुरूत में होता है आज अगर आजमगड का कोई नौजवान आजमगड से कहीं बहार जाता है अगर वह आजमगड नाम लेता है होटल में कमरे नहीं मिलते कोई किराय पे मकान नहीं देता नदाने कहां पर क्या घटित हो जाए क्योंकि जैसा नित्रक्त आजमगड से चुन करके जाता था वह उसी प्रकार की छाप आजमगड की प्रतेख बेक्ति पर पहुंस भी थी और उसकी आँच से आजमगड का प्रतेख नागरिक उस तपिस में जुनस्तावा दिखाई देता था नौजवानों के सामने अपनी पैचान का संकट ठड़ा होता था और इसलिए मैंने भोजबुरी का एक सुपरसित इस्टार आपके सामने दिया है जो आपकी कला आपकी परंप्रा आपकी संस्पिर की और आपकी विरास्त को लेकर के जिसने गरीवी जेली है गरीवी देखी है और गरीवी में संघर्ष करते वे अपनी एक मुकाम बनाई है और अपनी इस पैचान बना करके आप आजमगड को भी एक नई पैचान दे सकते हैं और इस पहचान को बेकर के यहां के युवाओं के जीवन को उज्व लाह दिखा सकते हैं इसलिए दिले इसलाल यादाओ निरुवा को मैं आजमगड में लेकर के आया हूँ वायो बेनों इसलिए लेकर के आया हूँ हमने का कि नई जो लोग निर्वा के बारे में कैदें कि नचनिया है नई उनको बताया जाना चेक एक कला और संस्कृति का प्रतीक है और इस कला और संस्कृति के प्रतीक के साथ आजमगड को जोड़ना है आजरंगर को आतंग और अपराद के साथ नहीं जूड़ने देना है यही अंतर है सपा पसपा के लोग अपराद के साथ अपनी प्रिविड़ती जोडते हैं अपने डियेने को जोडते हैं अपना पैचान जोड़ने का प्रियास करते हैं और इसलिए बटला हाउस की घट्मा का समर्सन करते हम लोगों के लिए देश की सुरक्सा महत टपूर है यहां का भिकास महत अपूर है यहां के प्रतेश नागरी के जीवन में खुता ली आए यहां हमारे लिए महत टपूर है और इसी महत्वपूर्ण उप्लब्दी के ले आजमगड में मेरा बार बार आना होता रहा है बायो बेनो जब हम लोग पुर्वानचल भी बात करते हैं एक तरफ गोड़कुर है एक तरफ बारानसी है दोनोंने काभी विकास किया विकास की प्रक्रिया के साथ काभी आगे वढ़े लेकिन बीच का आजमगड मौू जौनपूर इस सारे के सारे छेतर विकास से बहुत पीछे छुड़ गए से आजमगड से निकलावा ब्यक्ती गाजीपुर से निकलावा ब्यक्ती मौहू से घोसी से निकलावा ब्यक्ती लादगंच से निकलावा ब्यक्ती अब एनगर से निकलावा ब्यक्ती जब बाहर जाता है खूब प्रगति करता है कोब मेहनत करता है खोब अपने पुरसार्ट के बल पर परिश्रम के बल पर खोब यस्ट राप्त करता है लेकिन आजमकड के साथ इस स्रीन नहीं जोड़ पाया और आजमकड के साथ मेरा भावनात्मक लगा था क्योंकि जब मुझे हमना हुआ था पूरा आजमकड मेरे साथ सड़कों पर निकल करके उन पत्तों का मोतोर जबाब देने के लिए खड़ा हुआ था और तब मैंने कहा था कि आजमकड करकास होना चाहिए हमारी सरकार बने तो भायो बेनो आजमकड को सबसे पहली सवगात मैंने जी कि आजमकड में प्रधान मंत्री जी को आमंतित करके जोलाई 2018 में पूर्वांचल एक्स्प्रेस वेका सबसे बड़ा भाग आजमकड को दिया है और आजमकड को अंसी ये लखनों के साथ जोड़ रहा है ये लखनों के साथ जोड़ने का कारिक्रम इसलिए जिससे आजमकड में हम एक और जोगी गवातावन देश सकें आजमकड में पिकास के संभाम नाओं करा के बढ़ा सकें और जब आजमकड के प्रभुत ज़न मेरे सामने आए इन्होंने का संगठन के मारे पजादी कारियों ने कहा कि आजमकड में भी तो कुछ होना चाहिए फुर्वान चल एक्सप्रेस वे तो बन जाएगा उद्योग लगेगा नौजवानों को नौकरी मिलेगी लेकिन नौकरी देने के पहले यहां पर कुछ सिक्सा के भी तो कुछ केंद्र होने चाहिए तो वाईयो बेनों मैंने इसी बजट में आजमगड के लिए बिश्वी त्याले की ही विवस्ता करनी है अब आप सोचे ना इतने बड़े-बड़े कारे तो यहीं हुए है और सेज अन्यक्तारियों का अगर मैं गिनाओं आपके बीच में तो आजमगड में आप एक बार सफा पसपा के विधायक और इनके चांशतपत के पूर के प्रत्यासिया जो भी लोग रहे हैं इनसे एक बार पूछना और इनसे पताना की वास्तों मैं अगर वा भाजपास सरकार के दो वर्ष में और मोधी जी की पांच वर्ष की सरकार के कारेकार की तुन्ना इनके 55 वर्ष के कारेकार सिल कर लें तो भी मोधी जी का और प्रवेश में भारती जनता पार्टी सरकार का पलणा भारी होगा और यही बताने के लिए मैं आया हूँ हमने या पे 3,000 आवाज तो सौरी छेतर के गरीबों को दिया और 28,000 के लिकावाज ग्रामिन छेतर में गाओं के गरीब को पलब्द करवाया है भाईो बेनो हम लोगों ने यहां पर 2,57,600 से अधी गरीबों को निसुल्क भिक्तुच के कनेक्शन उपलब्द करवाये हैं 1,66,000 परिवारों को यहां पर हम लोगों ने रुसोई गैस के कनेक्शन भी उपलब्द करवाये हैं और 7,5 लाग से अधिक परिवारों को एक-एक सोचाले आजमगड में ऐसे गरीबों को दिलाने का कारे हमारी सरकार में किया है अब तक हम लोग 2,95,900 से अधिक किसानों को नोट करिए 2,95,900 से अधिक किसानों को प्रणान मंत्री किसान सम्मान मिदी में 4,000 रुपे उनके खाते में भेज चुके हैं और चुना के बाद भेज जितने किसान होंगे इन सब के खाते में भी 6,6,000 रुपे हर वर्ष आना प्रारम्द हो जाएगा इसके लिए उनको कहीं जाने के आओ सिक्ता नहीं पड़ेगी भायो बेनो जब किसानों के कर्जमादी की बात हुई थी तो अकेले आपके इस जन्पद में हम लोगों ने बादसत हजार से भी किसान परिवारों के कर्जमाद किये थे एक लाग रुपे तक कर्जमाद किया था यानि इतने कार आपके अकेले इस जन्पद में हुए हैं आप अनुमाद कर सकते हैं कि विकास के इनकार्यों के एक लंबी स्तिरिंखला है और उस प्रिंखला को आगे वढ़ाने के लिए ही योग्या जन्परतिनिधी विकास की सोच जिसके अंदर हो उस प्रकार का प्रतिनिधी हमें चहिए और भायों बेनों पुरे देश के अंदर जो लाहर है पस्तिन से चुना हो रहा है आपने देखा होगा सारनपुर है, मुजफवनगर है, केराना है, मेरट है, विशनोर है, गाजियाबाद है, गौतम उद्दनगर है, बुलंसर है, मुरादाबाद है, बरेली है, सबी जगे एक ही आवाज है और वह आवाज है, मुदी, मुदी, मुदी की, सब जगे एक ही आवाज है, फिर एक बार, फिर एक बार, मुदी सरकार की और मुदी सरकार की आवाज इसलिए है, क्योंकि मुदी जी ने बाँच वर्ष में उस्परकार का कारे किया अगर मुदी जी ने देज की सीमाओं की रक्सा की पुक्ता विवस्ता नए की होते, तो पाकिस्तान हमारे देज के स्थेनिकों का सिर काट करके लेके जाता था कहीं समंद्र बिगड़ना जाएं और इस बार आपने देखा होगा पुलवामा में जैसे ही हमारे स्टेनिक सहीद हुए स्ट्यार पीएप के जवान सहीद होते हैं प्रधान मंत्री जी ने अगले दिनी गोश्णा कर दी थी कि हमारे जवानों का बेलदान ब्यर्थ नहीं जाएगा दुस्मन कहीं भी छुपा होगा पाताल में भी छुपा होगा उसको निकाल बाहर लाएंगे और उसको उसी की मौत मारेंगे और भायों मेंनों बहतर घंटे के अंदर सभी आतंकियों को मार गिराना और तुस्में दिन पाकिस्तान के अंदर चड़ करके सभी आतंकी टैंपों को नस्प करना ये दिल्ड इच्छा सक्ती की सरकार ही कर सकती है सेमा के सौरर प्राकर उपर कभी कोई संदे नहीं था किसी को संदे नहीं था लेकिन राजनितिक नित्रिक्त्व पर उनकी इच्छा सक्ती पर उनकी नियत पर सबेब घोट जरूर रहा है लेकिन पहली बार हुआ है जब भारत के प्रान मंत्री की दिल्ड इच्छा सक्ती के सामने जुनिया की कोई ताकत भारत को ढिगा नहीं सकी भारत को जुका नहीं सकी और भारत में अपने विसन में सकी